नमस्कार और अदाबाद सनीचर है आगस के 24 तारी पेशे आप के लिए साथ दिन के खबरें बीद हुए सनीचर को लिफ और नोपर बरेट सिफर क्लारिंगन लोगों को दी गई है साथ लोगों को सरस्तख लोगों को खुश की गई है सालों से लोग इसका मांग किये थे और इन लोगों का मांग अब पूरा किया जाता है एरखी बी का मिनिस्टर लेकराम सूरजन वहाँ पर मौझूद था यब बरेट सिफर क्लारिंग पहला शक्स को दिये है और बाकी लोगों को भी बरेट सिफर क्लारिंग मिला है मिनस्टर सूरजन ने कहा है कि पिछला हुआ काम जो है लोगों को कही दिनों से अब बरेट सिफर क्लारिंग मिलना चाहिए था तो ये अब लोग जोड़ दोर से काम कर रहे हैं, सभी लोग जो मांग किये थे, लोगों को बरैट्स फरक्लारिंग देने के लिए 23 साल का युवन्डे क्लेमंस सनीचर 17 तारिक आगस, आगस के 17 तारिक को ये एक हाथसा हुआ है, फ्रेंचिप कोरोनी में और इस हाथसा से क्लेमंस ज्यादा तोर पर पूरी तार से घायल हुए थे, इन्हें लोग हॉस्पिटल ले गए, लेकिन अफसोस की स्पूद ऐसंद हुलब में ले जाने के बाद, शाम के वक में इसका दिहान हो गया है, ये क अफसोस की घायल होने के बाद, इनका इलाज भी हुआ है, लेकिन हॉस्पिटल में इसका दिहान हो गया है, मिनिस्टेरी फंद सुशालिसाग और इन्फॉलक्स हाउस फैस्टिंग अभी तक जवाब नहीं दे पाई है, सवाल पर, कि जो अल्खमीन किंदर 22 लाग है, तो य कहा गया है कि पैसा भी नहीं है, मेदलन अभी तक नहीं है, यह पैसा भरने के लिए, वैसे इस वक्त हम 2019 में हैं, लेकिन 2017 के बाद हम कर दी है, लोग बात चीत किये हैं, बात करना चहां मौंचे आतों पाई से, जो को और्डिनाटर है, दिन्स अध्मिनिस्टराट्सी आउ कोई कोमेंटार नहीं है, कुछ वो नहीं बात करना चाहते, खासतोर पर मेदिया को वो कुछ इस बार में बतलाना नहीं चाहते, योगि उन्हें भी खुद नहीं मालूम है, कि यह पैसा कब भरा जाएगा, कुछ परिवारों लगभक कुल मिलाकर 325 परिवारों को बेरोजगार किया जा रहा है, फाकमॉंस लेदर मुर्विन लेफलंग जो है, यह है रोसेवाल्ट का जो फाकमॉंस मन है, फाकमॉंस का आत्मी है, यह कहते हैं कि यह फैसला जो लिया गया है, 325 मस्दूर को वहाँ काम से निकालने के लिए, यह सुनकर इनको भी काफी हैरानी हुआ है और काफी दुख हुआ है, यह ज़रूर खुशी के बात नहीं है, क्यूंकि अब 350 लोग जब वहाँ से काम से निकाला जाएगा, तो इन लोगों के परिवारों पर भी असर होगा, यह कॉंट्रक्ट पंदरा तारिक आगस 15 अखस तुस्तक यह सब वहाँ दिन्स में था, उसके बाद नौकरी से इन लोगों को निकाला जाएगा, अफसोस के बाद यह है कि लोगों को वहाँ से निकाला जाता है, लेकिन मेडिया में रोसेबल गोल्ड माइंस ने कहा है, कि जो हाथसा कुछ पहले वहाँ पर हुआ है, जहाँ पर एक इलखाल पॉर्क नौकर का दिहांत हुआ, इस पर गोली चलाया गया है, जिससे इनका दिहांत हुआ है, यह हाथसा से कोई असर बद्रैफ पर नहीं हुआ है, अगर असर नहीं हुआ है, तो क्यों लोगों को नौकरी से निकाला जा अन्य स्चार प्रेस्ट्टस्टब्स का पंड्स में प्रेऊ मास्ट पी स्थार में श्मझ पांब umकριत बेखें 59 आजी इस में परांब 59 आज स्थार शुनिज़ को पी अन्य क्रोप्स ठीका छेन में सुरीणाम का छो करप्स आफड़ के मिन्सालीर को इनको न्यूक तिया है। नेगनें फेर तख स्ट करद शेफ सुरीनाम देश का रोबेर्टो प्राद है। यह जो प्लेखत है था यह जो कार्य था यह हुआ है पलिट्सी अकादेमी के मायदान पर जो कमवेन स्ट्राथ में है। अखनेस दानियल्स जो इससे पहले यह करद शेफ था इनके द्वारा यह अपना बागदोर अब प्राद के हवाले किये है। प्रेजिदेंट होफ कमिसारस दानियल को शुकरिया आदा किये है जिस तरह से उन्होंने काम किये है कौरस पलिट्सी सुरी नाम के लिए और नया कौरस शेफ से कहे है कि उमीद है कि पूरे इमानदारी के साथ वो काम करेगा यह जो काम उनके अपसौपा गया है काफी प्राद ने कह चुके है कि बदलाव आएगा पुलिट्सी इनलिखत दीन्स के पास यहां से लोगों को निकाला जाएगा हटाया जाएगा और दूसरे लोगों को बठाया जाएगा और स्वार क्रिमिनाली तैप पर भी लोगोर करने वाले है बीत हुए सनीचर के शाम को एक घटना हुआ है रे बैरख पर और इस घटना से एरिक खरानोस और इनका दामाद घाबरियाल स्थुखर इन दोनों का देहान थो गया है यह एरिक खरानोस के पत्नी जो है जो है जो उन खरानोस अपने बयान में बताई है कि उस दिन शाम के वख में बारिश हो रहा था और एक आदमी नशे के हालात में था यह एलेक्रिसितेट्स मस्स से जाकर अपने गाड़ी के साथ तकराया है यह एलेक्रिसितेट्स मस्स जो इन लोगों के घर के आगे था यह वहाँ सरक पर गिर गया है और मुम्किन है कि एक माकान में आग लग गया है उसके बाद एरिक खरानोस यह देखा कि इनका जो फ्रीसर है इसके स्टेकर से भी आग वहाँ पर आग था वहाँ पर टिंगारी तो यह गये स्टेकर निकालने के लिए लेकिन मुम्किन उसमें स्त्रोम था और इनको यह स्त्रोम का जटका इने लगा है उसके बाद इनका यह दमाद जो था खाबरिया उस्त्यूखर गए इनके बचाने के लिए इनके बचाव में गए तो इनको भी यह स्त्रोम का जटका लगा है यह दोनों आदमी को परिवार होस्पितल ले गई है लेकिन अफसोस के रास्ते में इन दोनों का देहांद हो चुका था यह ओफिशल खबर है जो जो जोन खरानोस पत्नी जो है एरिक खरानोस का में दिये है यह जानकारी इस खटना के बारे में उन्होंने दिये है ए जोशे तेंपिको सेफनन फेर तकस्त फरकेश दो दा इस साल दोहसार उन्हेस के वास्ते सो मौर के सुभ में इनका हादसा हुआ है यह ब्रॉमफित्स पर था एरका बखराफ प्लाट्स जो है स्खीतबान वाख के आसपास में जब एक मौतर गारी जाकर इनको ढ़का लगा बवैस नहीं था पॉलीस इनको हिरासत में लिये है लेकिन इस हादसा से अफसोस के बाद यह है कि रोशे तंपिको सेफनन फेर तकस्त फरकेश दोद है रोशे तंपिको का देहान हो गया है मंगर के राद को पंच घर में वेट इंस्टेलिंग, वोणिंग, बाव फॉन्स और खरांसी फॉन्स जो है नेगनन दर्टख स्टेमन के साथ यह 49 स्टेमन के साथ देना पंच घर में पास हुए है इसके लिए लोग अपना रासमन दी दिये है कोवालीची और ओपोसीटी दोनों स्टेम किये है और इनिचाटिफ नेमर जो था इस वेट का यह एनफर सी मॉन्स था यह वेट से जो लोग बंक के पास हीपोतीक नहीं पाते थे बंक इन लोगों को हीपोतीक पैजा नहीं देता था यानि करजा नहीं देता था यह सब अब इन लोगों के लिए मुम्किन है अपना खुद का मकान बनाने के वास्ते ये आखरी खबर है आज साथ दिन में शुक्रिया नमस्कार और खोड़ा आफिस